Hyderabad के शांति सरोवर में विशाल चिकित्सा सम्मेलन, चिकित्सा एवं यातायात मंत्री समेत कई दिग्गज हस्तियां मौजूद। स्वास्थ्य देखभाल में राजयोग एवं आध्यात्मिकता की समावेशिता पर चर्चा। 84वीं शिव जयंती के उपलक्ष्य में नेपाल के बीरगंज में सर्वधर्म सद्भाव स्नेह मिलन का आयोजन। परमात्मा शिव के अवतरण की दी जानकारी, सच्ची शिवरात्रि मनाने का आह्वान। लुधियाना के विश्व शांति सदन में अभिभावकों के लिए प्रभावशाली परवरिश की कला विषय पर सेमिनार, बच्चों की अच्छी परवरिश से भविष्य बनेगा उज्जवल। और आखिर में उदयपुर में राजस्थान के उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट से bk सदस्यों की मुलाकात, ज्ञान सरोवर की 25वीं सालगिरह में आने का दिया निमंत्रण। नमस्कार, ओम शांति। आप देख रहे हैं पीस न्यूज और मैं हूं तुलसी। बुलेटिन की शुरुआत आज हैदराबाद से करेंगे, जहां brahma kumaris के शांति सरोवर रिट्रीट सेंटर में संस्था के मेडिकल प्रभाग द्वारा विशाल चिकित्सा सम्मेलन का आगाज किया गया। रिजुविनेटिंग मेडिकल माइंड्स इस विषय पर हुए इस कार्यक्रम में तेलंगाना स्टेट के health minister Etela Rajender, transport minister Puvvada Ajay Kumar, KIMS group of hospital के MD doctor Bhaskar Rao, Ayush के डायरेक्टर डॉक्टर वर्षिनी, मुंबई में BSES MD hospital में ऑन्कोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट के डायरेक्टर डॉक्टर अशोक मेहता, कोयम्बतूर में KG hospital के चेयरमैन डॉक्टर जी भक्तवत्सलम समेत कई गणमान्य लोगों की उपस्थिति में दीप जलाकर कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया, जिसके पश्चात सभी ने अपने दिल के उद्गार व्यक्त किए।
భారతీయ సంస్కృతి, భారతీయ సాంప్రదాయాలు చాలా గొప్ప అని చెప్పి మనం గతంలో చెప్పినప్పుడు చాలామంది ఇది పురాతనమైనవి, ఇది అవుట్డేటెడ్ అనేటువంటి పద్ధతిలో మనం అనుకున్నాం. ఎప్పుడు కూడా ఇంటి కోడి పప్పుతో సమానం అన్నట్టుగా మన కల్చర్, మన సంస్కృతి, మన మానవ సంబంధాలు మనకెప్పుడు గొప్ప కనబడవు. దూరపు కొండలు నులుపన్నట్టుగా బయటి వాళ్ళది మాత్రం గొప్ప కనపడేట ఆస్కారం ఉంటుంది.
And I see so many doctors who practice meditation, does this job efficiently and successfully. This is what I come to know.
I'm expecting this conference to unlock certain perspectives, chinna chinna perspectives, so that when you go back, you will know when there is some stress, how you will deal with it, instead of resorting to another stress creating factor.
We as Doctors of modern medicine, we are more focused on the body and forgetting the important role of the mind. I think this is a process of thinking, process of our attitudes, and this is very important to bring it into our holistic health.
सरकार के स्वास्थ्य विभाग, आयुष विभाग, Indian Medical Association, Association of Physician of India, Mamta Academy of Medical Sciences एवं SVS college एवं brahma kumaris के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित इस कॉन्फ्रेंस में प्रभाग के कार्यकारी सचिव डॉक्टर बनारसी लाल शाह, वॉशिंगटन DC में brahma kumaris के मेडिटेशन म्यूजियम की निदेशिका bk जैना एवं शांति सरोवर की निदेशिका bk Kuldeep ने भी अपने विचार व्यक्त किए।
उस बीमारियों के ऊपर हम लोगों ने राज्यों का रिसर्च किया है तो ये पाया है कि सारी नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज राजयोग से बहुत उसमें फायदे हैं।
जब आप मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं उसके साथ साथ अगर पेशेंट को मेडिटेशन की सलाह दी जाए तो आपको कम समय में बहुत जल्दी पेशेंट क्योर होते जाएंगे और आपको भी उनके पास से ब्लेसिंग मिलेगी।
For all the students who are learning medicine right now, you're at the best time of becoming a physician. Not only has science become quite refined, but you're also very talented and very sharp. And you're aware that in order for your patients to be inspired to take care of themselves, they need to feel you taking care of yourself.
इस कार्यक्रम में करीबन 1500 डॉक्टर्स, नर्सेस एवं मेडिकल प्रोफेशन से जुड़े लोग शामिल हुए। अंत में सभी अतिथियों को सम्मानित कर उन्हें ईश्वरीय सौगात भेंट की गई। नेपाल के बीरगंज में 84वीं शिव जयंती के उपलक्ष्य में सर्वधर्म सद्भाव स्नेह मिलन का आयोजन किया गया, जहां प्रमुख अतिथि सांसद हरिनारायण रौनियार ने कहा कि वर्तमान समय अशांति के माहौल में विश्व को एकता, भाईचारे एवं सहिष्णुता का पाठ पढ़ाने वाली एकमात्र संस्था brahma kumaris है। वहीं विधायक रमेश प्रसाद पटेल, प्रदेश सभासद अब्दुल रहीम अंसारी, प्रदेश सभासद भीमा यादव ने भी अपनी शुभ आशाएं व्यक्त की।
चाहे वो मुस्लिम कंट्री हो या क्रिश्चियन कंट्री हो या हिंदू कंट्री तो अब नामे रह गया, लेकिन जो भी कंट्री है वहां ये पूरा अपना जाल फैलाएगा। बाकी हमारे जितने मुस्लिम परिवार है, हिंदू परिवार है, क्रिश्चियन परिवार है, सिख परिवार है, सबका उद्देश्य की है, सब आत्मा से पूजा करते हैं। तो पहले हमारे आत्मा को ही अपने आप को पूज लें, बाकी वो सारी धर्म को पूजा हो जाएगी।
लोग ऐसे पवित्र जन्मभूमि पर हम लोग जन्म लिए हैं।
कि जहां बाबा पशुपतिनाथ की जन्मभूमि है और इस जन्मभूमि जब हम पैदा लिए हैं तो निश्चित रूप से इस जन्मभूमि पर किसी भी तरह का विभेद नहीं होना चाहिए।
कमसेकम एउटा यस्तो संस्था पनि त छ नि कि बोलाएर कमसेकम केही क्षण अशान्तिबाट दूर गरेर शान्तिको वातावरणमा बस्ने र एउटा सन्देश दिने कमसेकम त रहेछ नि। त्यसैले यसको लागि यसको बहुत बहुत यसलाई यो संस्थालाई बहुत बहुत धन्यवाद छ र आउने दिनमा।
इस अवसर पर इस्लामिक संघ नेपाल बारा के अध्यक्ष जिकुल्ला अंसारी, सिख धर्म के प्रतिनिधि तथा प्रकृति सेवा प्रतिष्ठान के अध्यक्ष जसपाल सिंह, नेकपा के जिला अध्यक्ष प्रभु हजरा, सामुदायिक सेवा केंद्र छपकैया 2 के अध्यक्ष सुद्दीन ठकुराई, समाज सेवी पशुपति विक्रम शाह समेत अन्य कई विशिष्ट जन भी मुख्य रूप से मौजूद थे। कार्यक्रम का शुभारंभ सभी मुख्य अतिथियों समेत काठमांडू जोन की निदेशिका bk राज, बीरगंज सेवा केंद्र प्रभारी bk रवीना, वरिष्ठ राजयोग प्रशिक्षक bk राम सिंह एवं अन्य वरिष्ठ bk सदस्यों ने दीप जलाकर किया। इस मौके पर bk राज ने एक विश्व एक परिवार का संदेश देते हुए आने वाली स्वर्णिम दुनिया के बारे में बताया, जिसके पश्चात सभी ने शिव ध्वजारोहण किया।
हम सब भगवान के सहयोगी हैं, हम सब अपने साथी भाई बहनों जनता के सहयोगी हैं। कोई दुख नहीं पाए उसके लिए उन्हें सदा ये राजयोग का मार्ग बतलाना, रामरो मार्ग बतलाना, उस पर चलना, उस पर चलाना।
ओम जो ओमकार ज्योतिष स्वरूपले सारा संसारको सबै जगतको स्थितिलाई फेरि पूर्ववत अवस्थामा लैजानका लागि कार्य गर्नुभयो, महान कार्य गर्नुभयो भने ज्योतिकै गाइन्छ।
उदयपुर में ललित लक्ष्मी विलास होटल में राजस्थान के उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट से brahma kumaris के सदस्यों ने मुलाकात की। इस मुलाकात में संस्था के शिक्षा प्रभाग की राष्ट्रीय संयोजिका bk सुमन एवं godlywood studio के Peace News विभाग के इंचार्ज bk कोमल ने उन्हें mount abu में स्थित brahma kumaris के ज्ञान सरोवर की 25वीं सालगिरह पर आने का निमंत्रण दिया। लुधियाना के झंडे स्थित संस्था के विश्व शांति सदन में अभिभावकों के लिए प्रभावशाली परवरिश की कला विषय पर सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य रूप से दिल्ली से शक्तिनगर सेवा केंद्र प्रभारी bk चक्रधारी पहुंची, जहां उन्होंने पेरेंटिंग कैसे सबसे गहरी जिम्मेवारी है इस पर अपने विचार रखे। वहीं विश्व शांति सदन के प्रभारी bk सरस्वती ने इस कार्यक्रम को आयोजित करने का उद्देश्य स्पष्ट किया।
समय इतना तेजी से बदल रहा है कि आज बहुत बड़ी समस्या भी आ चुकी है, छोटे बच्चों को कैसे पालें और बड़े बच्चों को कैसे पालें।
आज कैसे घर घर में बच्चों की पालना की आवश्यकता है, क्योंकि हर तरह की पालना पढ़ाई लिखाई में ही नहीं चाहिए, लेकिन उनको मैनर्स कैसे सिखाए जाएं, और वो मैनर्स का प्रभाव बच्चे के ऊपर तभी पड़ता है जब पेरेंट्स के अंदर वो मैनर्स होंगे।
कार्यक्रम में पूर्व महापौर HS Gohalwaria, Avon cycle के अध्यक्ष ओंकार सिंह पाहवा, हेबोवाल की पार्षद संयुक्ता अग्रवाल समेत अन्य विशिष्ट जनों ने भी अपनी शुभकामनाएं व्यक्त की। इस अवसर पर दिल्ली शक्तिनगर से आई bk लता समेत स्थानीय सेवा केंद्र से अन्य bk बहनें भी विशेष रूप से मौजूद थी।
spiritual को बहुत ही सरलता के साथ समझाया है, वो बहुत ही काबिल तारीफ़ है। जितनी इस बात की हम तारीफ़ करें थोड़ी है। तो हम चाहेंगे कि आने वाले समय में भी इसी तरह बहन जी हमारे शहर में आकर हमें और जो डिफरेंट प्रॉब्लम्स हैं लाइफ की, उनके बारे में भी इसी तरह हमें ज्ञान देते रहें।
हम माता पिता जन्म देकर तो बन जाते हैं, किंतु पालना और पोषणा कैसे करनी है, इस क्षेत्र में ये जो हम पिछड़ रहे हैं, इस क्षेत्र में आपका ज्ञान दीपक हमारे लिए अवश्य इस अंधकार को दूर करेगा।
बिहार के बेगूसराय स्थित प्रभु पसंद भवन में मूल्यनिष्ठ समाज में पत्रकारिता के योगदान विषय पर मीडिया सेमिनार का आयोजन हुआ, जिसमें मुख्यालय से आए godlywood studio के न्यूज़ विभाग के इंचार्ज bk कोमल ने कहा कि मूल्यनिष्ठ समाज का निर्माण करने में पत्रकारों की भूमिका अहम होती है। मीडिया के द्वारा सकारात्मक खबरों को प्रमुखता के साथ प्रकाशित किया जाए तो समाज में सकारात्मक ऊर्जा हमेशा प्रवाहित होगी। कार्यक्रम में सेवा केंद्र प्रभारी bk कंचन समेत सेंट जोसेफ स्कूल के निदेशक अभिषेक कुमार सिंह, लोहिया नगर आर्यभट्ट इंस्टीट्यूट के निदेशक प्रोफेसर अशोक कुमार सिंह, पूर्व mayor Sanjay Singh, Ganga global school के निदेशक सर्वेश कुमार, डी कॉलेज के प्राचार्य bk Sanjay समेत अन्य कई लोग मौजूद थे, जहां प्रभु पसंद भवन की तीसरी मंजिल का भी उद्घाटन कार्यक्रम संपन्न हुआ। भुवनेश्वर के पटिया स्थित अमृत भवन में खेल प्रदर्शन को बढ़ावा देने के लिए राज्यों के चमत्कारों पर आध्यात्मिक कार्यक्रम का आयोजन हुआ। ओडिशा के हॉकी खिलाड़ी जो हॉकी खेलने के लिए प्रशिक्षण दे रहे हैं, उन सभी ने इस रिट्रीट में हिस्सा लिया, जहां mount abu से आई राजयोग शिक्षिका bk सविता ने बताया कि राजयोग के प्रयोग द्वारा खेल में किस प्रकार की सफलता हासिल की जा सकती है।
Always learn to balance both mind and body, तब जाकर के कंप्लीट सक्सेस को हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं।
इस कार्यक्रम में सैकड़ों हॉकी ट्रेनीज समेत उनके कोच ने हिस्सा लिया, जहां अतिथि के तौर पर मुख्य रूप से मौजूद अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी सुबोध तिर्की, कोणार्क टीवी अध्यक्ष सौम्य रंजन पटनायक, उत्कल मेल के संपादक Pitabasa Mishra, railway east coast के हॉकी कोच रंजन दास, स्थानीय सेवा केंद्र प्रभारी bk गुलाब ने भी अपने विचार साझा किए।
And when the program
Yes, of course, when your ear heard all the positive things, all the negativity will gone out from your mind and your body.
Brahmakumaris संस्था के कृषि एवं ग्राम विकास प्रभाग द्वारा किसान सशक्तिकरण सेमिनार का मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में आयोजन किया गया, जिसका विषय रहा हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस आध्यात्मिक मेला। इस कार्यक्रम का शुभारंभ कलेक्टर राजेश कुमार कौल, पूर्व विधायक हमीद काजी, कृषि विज्ञान के साइंटिस्ट भूपेंद्र, संस्था के सोशल एक्टिविटी ग्रुप के सदस्य bk करण, शाश्वत योगिक खेती ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर bk Chandresh, आत्मा गवर्निंग बॉडी के सदस्य bk रवि, स्थानीय सेवा केंद्र प्रभारी bk मंगला द्वारा किया गया। इस अवसर पर मौजूद अतिथियों ने तंदुरुस्त मन और तन के लिए जैविक खेती को आवश्यक बताया। वहीं संस्था के सदस्यों ने शाश्वत यौगिक खेती के प्रयोग से होने वाले लाभों की भी जानकारी दी।
मानवता को बचाना है तो वर्तमान समय की मांग यही है, शाश्वत यौगिक खेती।
बीजों को हम वहां पे खेत में रखते हैं और खेत में रख करके हम उसको भगवान की याद से उस बीजों को पावरफुल वाइब्रेशन देते हैं, एक योग के माध्यम से उसको शक्तिशाली बनाते हैं।
बड़ोदरा के अटलादरा में 4 दिवसीय पारिवारिक शांति और परमात्मा अनुभूति शिविर का आगाज किया गया, जिसमें मुख्य रूप से मुंबई से पधारे मोटिवेशनल ट्रेनर BKEV Girish ने सभा को संबोधित किया और आध्यात्मिकता की सत्यता, खुशनुमा जीवन जीने की कला, संबंधों में मधुरता एवं क्रोध पर जीत आदि विषयों के तहत प्रेरित किया।
स्वीकार करना नहीं करना आपका है। सत्य है तो स्वीकार कर लेना, नहीं है तो फिर आप हमारे साथ बातें कर सकते हैं। मेरे अनुसार मृत्यु सत्य है।
इस अवसर पर अतिथियों में पूर्व मेयर भरत भाई डांगर, एडवोकेट भद्रेश भाई शाह, उद्योगपति नितिन भाई माकड़ तथा दिलीप भाई शाह एवं स्थानीय सेवा केंद्र प्रभारी bk Aruna की उपस्थिति रही, जहां उन्होंने भी अपने विचार साझा किए।
शरीर तो हम रोज सुबह बाथरूम में जाकर साफ कर सकते हैं, लेकिन मन की स्वच्छता कहाँ से करेंगे? तो मन की स्वच्छता जो है वो ऐसे कार्यक्रम से होती है। इसलिए मैं दीदी का आभार व्यक्त करता हूँ।
इसी क्रम में दूसरा कार्यक्रम भी स्थानीय सेवा केंद्र पर संपन्न हुआ, जिसमें बड़ोदरा की विभिन्न कंपनियों के HR manager एवं बॉयज ने हिस्सा लिया। इस कार्यक्रम का विषय रहा use of emotional engineering at work place. वहीं MS university में विद्यार्थियों के लिए एनहांसिंग the mind power विषय पर चर्चा हुई, जहां bk Girish ने सभी को प्रेरित किया। आज की खबरों में बस इतना ही, और कुछ नई खबरों के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।